ये है XL hundred B S six गाड़ी, तो सेल्फ का उपयोग कर रहे हैं, काफ़ी इजीली स्टार्ट हो जा रही है, बट थ्रोटल रिस्पॉन्स नहीं है। एक्सेलरेटर देते ही गाड़ी बंद पड़ रही है। देखें गाड़ी स्टार्ट हो रही है बट थ्रोटल रिस्पॉन्स नहीं है। सिर्फ दो तार के मदद से इसके ईसीयू को रीसेट करेंगे, गाड़ी हमारी एकदम परफेक्ट हो जाएगी। अगर यहाँ पे दिखाएं, सिर्फ दो वायर के मदद से इसके ईसीयू को रीसेट करेंगे। जब भी आपके पास प्रॉब्लम आए कि गाड़ी एक्सेलरेटर ना ले रही है बी एस सिक्स की, तो ये दो तार आपको टच करना है, ई सी एम रिसेट हो जाएगा, गाड़ी आपकी डायरेक्टली स्टार्ट हो जाएगी, एक्सेलरेटर भी लेगी। चलिए दिखाते हैं कौन सा ऐसा दो तार हमें टच करना है। मैकेनिक भाइयों, ये है T V S X L B S six. बड़ी समस्या लेकर गैराज में मेरे पास गाड़ी आई हुई है। इसके अंदर जो प्रॉब्लम है उसे बताने से पहले अगर देखा जाए तो इसके मैंने सीट को, बैटरी बॉक्स को, इसके साइड पैनल को, सारी चीज़ों को ओपन कर रखा है। यह एक ऐसा प्रॉब्लम है जो हमारे मैकेनिक भाइयों के गैराज में हर दिन गाड़ी लेकर पहुंचती है और इस प्रॉब्लम को काफ़ी सारे मैकेनिक भाई हल्के में लेते हैं और गाड़ी काफ़ी ज़्यादा परेशानी उत्पन्न करवाती है। अभी मैंने देखा यहाँ पे अगर दिखाते चलूँ तो मैंने इसके इग्निशन स्विच को डायरेक्ट कर रखा है ताकि गाड़ी के अंदर जो प्रॉब्लम है उसका सोल्यूशन मैं इजीली निकाल सकूँ। चलिए सबसे पहले मैं आपको दिखाता हूँ कि क्या है हमारी गाड़ी में खराबी और कैसे सोल्यूशन तक पहुँचेंगे उसके बारे में मैं बताते चलूँ। तो जैसे मैं गाड़ी के सेल्फ स्टार्टर बटन को प्रेस करता हूँ, गाड़ी हमारी काफ़ी ईजीली स्टार्ट हो जाती है, बट थ्रोटल रिस्पॉन्स देखने को नहीं मिलता है। जैसे एक्सेलरेटर खींचता हूँ गाड़ी ऑटोमेटिकली बंद हो जाती है और सिर्फ के सिर्फ ये प्रॉब्लम एक्सल के अंदर देखने को मिलता है। और यहाँ पे अगर मैं दिखाते चलूँ, इसके अंदर डी एल सी कनेक्टर लगा हुआ, यानी यह एक बी एस सिक्स की बाइक है। और यहाँ पे भी दिखाते चलूँ ऑक्सीजन सेंसर लगा हुआ है। अब चलिए मैं इसके अंदर प्रॉब्लम दिखाता हूँ और सोल्यूशन तक पहुँचते हैं। प्रॉब्लम को अच्छे से एक्सप्लेन करने के लिए मैंने इसके ब्रेक स्विच को डायरेक्ट कर रखा है। अब मैं इसके सेल्फ स्टार्टर बटन को प्रेस करूंगा तो गाड़ी का इंजन अच्छे से राउंड करेगा, बट थ्रोटल रिस्पॉन्स देखने को नहीं मिलेगा। गाड़ी एक्सेलरेटर लेते ही बंद हो जाएगी। देखें, एक बार काम किया, फिर से देखें तो गाड़ी स्टार्ट होने की कोशिश करती है बट थ्रोटल रिस्पॉन्स नहीं ले पाता है, एक्सेलरेटर गाड़ी नहीं ले पाता है। तो ये जो समस्या है इसके ई सी एम में आ चुका है एरर। अब जब भी इसके ई सी एम में एरर आता है तो उसको रीसेट कैसे करें उसके बारे में आज की इस वीडियो में बताएंगे। वैसे यह प्रॉब्लम पांच ऐसे चीज़ों की ख़राब होने से होता है। चलिए क्या कहाँ पे ख़राब होने से ये प्रॉब्लम होता है और कैसे सोल्यूशन निकालेंगे पहले उसके बारे में बताते हैं, फिर आपको बताएंगे कि कंपनी रिकमेंडेड अभी पिछले ही महीने जो ट्रेनिंग सेशन में बताया गया था कि सिर्फ दो वायर के मदद से कैसे इसके ईसीयू को आप रीसेट कर सकते हैं, वो आप सभी मैकेनिक भाइयों को पता होना चाहिए। यहाँ पे जो इसका ईसीयू लगा हुआ है इसको कैसे रीसेट करना है, इसी के अंदर मेन खराबी आती है जब गाड़ी एक्सीलेटर नहीं लेती है स्टार्ट होने के बाद। तो आज की इस वीडियो में आप सभी मैकेनिक भाइयों को ईसीयू रिसेट करने का पूरा फुल प्रोसेस बताएंगे, वीडियो में बने रहिए। चलिए वीडियो की प्रोसेस शुरू करते हैं। कभी भी अगर गाड़ी स्टार्ट हो और थ्रोटल रिस्पॉन्स ना देखने को मिले, स्टार्ट होने के बाद एक्सेलरेटर ना ले, तो पहले स्टेप में जो आपको चेक करना चाहिए, वैसे इसके ऊपर ऑलरेडी मैंने अलग से एक काफ़ी बेहतरीन वीडियो बनाई है, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, उसमें सारे प्रोसेस बताए हैं। अभी मैं स्पीड में आपको बताते चलूँगा। मेन हम लोग प्रोसेस जो हम लोग का यूज करने का रहेगा वो इसके ईसीयू को रीसेट करने का तरीका मैं बताऊंगा कि इसके ईसीयू को कैसे रीसेट किया जाता है। तो देखिए, जब भी एक्सेलरेटर ना ले तो सबसे पहले स्टेप में आपको ये चीज़ चेक करना है कि इसका ई सी एम नब्बे डिग्री पे है या कि नहीं। एकदम स्ट्रेट होना चाहिए इस तरह से, थोड़ा सा भी लेफ्ट या राइट रहेगा तो आपकी गाड़ी जो स्टार्ट होने के बाद थ्रोटल नहीं लेगी। दूसरे स्टेप में जो चेक करना है वो यहाँ पे लगा इसका थर्मल सेंसर जो होता है, इस चीज़ को चेक करना है। काफ़ी समय थर्मल सेंसर को फाइव वोल्ट का इनपुट सप्लाई नहीं मिल पाता है या यहाँ से ये सिग्नल ई सी एम को भेज नहीं पाता है, जिसके वजह से ये प्रॉब्लम होता है। तीसरे स्टेप में जो चेक करना है वो यहाँ पे लगा इसका एक सीक्रेट फिल्टर होता है जो काफ़ी सारे मैकेनिक भाइयों को दिखता नहीं है। इस पंप के अंदर एक फ़िल्टर लगा होता है जो काफ़ी समय ब्लॉक हो जाता है और उसके वजह से प्रॉब्लम उत्पन्न करवाता है। चौथा जो प्रॉब्लम होता है वो टी पी एस सेंसर। यहाँ पे जो क्रैश गार्ड लगा होता है, काफ़ी समय एक्सीडेंट होने के कारण ये टी पी एस सेंसर बेंड कर जाता है या टूट जाता है या इसके अंदर हमारा जो है वोल्टेज नहीं पहुँच पाता है, जिसके वजह से भी गाड़ी स्टार्ट होने के बाद थ्रोटल रिस्पॉन्स नहीं ले पाता है। पांचवा और आखिरी जो चीज़ है वो है इसका इंजेक्टर। इंजेक्टर काफ़ी समय ब्लॉक हो जाता है या इसके अंदर वोल्टेज की सप्लाई नहीं होता है, उससे भी प्रॉब्लम हो सकता है। तो ये पांच ऐसे इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं जिसको मैंने काउंट करके बता दिया। इसके डिटेल में टेस्टिंग चाहिए हो एक एक चीज़ों की तो वो वीडियो ज़रूर देखिए जो मैंने पहले बनाया है। तो पहले की गाड़ियों में क्या होता था कि ये पांच चीज़ें चेक करने के बाद गाड़ी एक्सेलरेटर लेना शुरू कर देती थी, कभी कभी थ्रोटल बॉडी भी क्लीन करना पड़ता था। बट अभी की जो गाड़ियां आ रही है, मैंने ये मेथड सभी मैकेनिक भाइयों को बताया, उनका कहना ये कि ये सारे स्टेप मैंने यूज कर दिया है, यहाँ तक कि इंजेक्टर और थर्मल सेंसर भी नया चेंज कर दिया है, बट हमारी गाड़ी फिर से एक्सेलरेटर नहीं ले रही है। जब अभी नया अपडेट आया है कंपनी रिकमेंडेड कि अब जब भी गाड़ी आपकी थ्रोटल ना ले स्टार्ट होने के बाद तो इसका ई सी एम जो है रीसेट करना पड़ेगा। जब तक कि आप इसके ईसीयू को रीसेट ना कर दें जब तक आपकी गाड़ी थ्रोटल नहीं लेगी। चलिए आपको रीसेट करने का एक एक स्टेप बताते हैं कैसे इसके ई सी एम को सिर्फ दो तार के मदद से रीसेट करना पड़ता है, जो आज तक आपको किसी ने बताया नहीं होगा।
जब भी ईसीयू को रिसेट करना हो, चाबी स्विच ऑन करने के बाद सबसे पहले ये चेक करें कि इसका जो है मीटर में कोई भी चेक लाइट नहीं होना चाहिए। अभी देखें कोई भी चेक लाइट इसके अंदर नहीं है। अब आपको इसके डीएलसी कपलर के पास आ जाना है। सारा खेल जो है यहीं से होता है। इसके अंदर आपको दो ऐसे वायर को डायरेक्ट करना है और इसको डायरेक्ट करने से पहले चाबी स्विच आपका ऑफ कर दें और जब डायरेक्ट करें, और चाबी स्विच यहाँ पे डायरेक्ट करने के बाद ऑन करना है। तो अभी मैं इसके इग्निशन स्विच को ऑफ कर दिया। अभी देखें चाबी स्विच क्या है, ऑफ है। अब मैं इसके अंदर दो तार टच करूंगा। वहीं पे मेन ज़रूरी है कौन से तार को टच करना है। थोड़े सी भी वायरिंग अगर उल्टी पुल्टी हुई तो उस कंडीशन में आपका ईसीयू ख़राब हो सकता है। तो चलिए मैं वायर का कलर कोड बताता हूँ, खास ध्यान रखें। अब इसके डीएलसी कपलर को मैं यहाँ से ओपन कर लेता हूँ और इसके अंदर जो दो वायर डायरेक्ट करेंगे, याद रखें ब्लैक प्लस येलो और वाइट प्लस येलो, एक नंबर का और तीन नंबर का, दूसरे नंबर का हमें छोड़ देना है। तो पहले यहाँ पे तीन नंबर पे मैंने लगाया और इस जगह पे एक नंबर पे मैंने इसका एक वायर लगा दिया। याद रखें ये मैंने दो तार इसके आसानी से डायरेक्ट कर दिए हैं, वन और थ्री। अब इसके मैं चाबी स्विच को ऑन करूँगा और वहाँ का मेथड बताऊँगा। अब चाबी स्विच ऑन करने के बाद इसके एक्सेलरेटर को तीन मरतबा खींचेंगे, वन टू थ्री, और यहाँ पे आपका लाइट जो है ब्लिंक करके आपको शो करेगा कि आपका ईसीएम रिसेट हो रहा है। फिर से बताते चलूँ, ये मेथड आपको सिर्फ तीन सेकंड के अंदर ही करना है। वहाँ पे डायरेक्ट करने के बाद आप इसके इग्निशन स्विच को जब डायरेक्ट करेंगे तो ये लाइट जो है कुछ समय के आने के बाद जब एक्सेलरेटर देखिए ऑटोमेटिक चला गया, यानी पता क्या चला कि इसके सेंसर और एक्चुएटर में कोई भी खराबी नहीं है, सिर्फ के सिर्फ इसके ईसीएम को रिसेट करना है। तो तीन बार इसके थ्रोटल को इस तरह से खींच देंगे। अब यहाँ से वायर हम निकाल लेंगे। अब गाड़ी को मैं स्टार्ट करके दिखाता हूँ, कोई भी चेक लाइट नहीं और गाड़ी देखिए। आप फिर से बंद करके फिर से स्टार्ट करके दिखा दूँ, इजीली स्टार्ट होगी। तो ईसीएम का रीसेट करने का मेन जो है मोटिव आपकी गाड़ियों में आपको करना पड़ेगा। सारी चीज़ें चेक भी कर लीजिएगा, सोल्यूशन नहीं मिलेगा, बट जब आप ईसीएम को रीसेट कर दीजिएगा ऑटोमेटिकली मीटर से चेक लाइट भी चला जाएगा और गाड़ी इजीली स्टार्ट भी होगी। दोस्तों उम्मीद करते हैं इस वीडियो से आपको कंप्लीट पता चला हो कि ईसीयू को कैसे रीसेट किया जाता है। चलिए फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में कोई अच्छी सी टॉपिक लेकर। और जब भी आपके पास अब ये लेकर प्रॉब्लम आए तो मेरी पुरानी वीडियो आप ज़रूर से ज़रूर देखें और ईसीएम को रीसेट करने का तरीका आप जान लें कि कैसे रीसेट किया जाता है।